नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम देखने जा रहे हैं अपने पाइथन सीरीज़ का दूसरा चैप्टर, जिसका नाम है एल्गोरिथम एंड flowchart. इसके पहले का लेक्चर अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा एल्गोरिथम क्या होता है और flowchart क्या होता है। तो आज के लेक्चर में हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझने के प्रयास करेंगे कि किस तरीके से हम किसी दिए गए प्रॉब्लम का एल्गोरिथम बनाते हैं और उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन का flowchart बनाते हैं। मतलब आज हम प्रैक्टिकल चीज़ें कुछ सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले लेक्चर शुरू करें इसके पहले हम देख लेते हैं कल हमने क्या पढ़ा था, एक छोटा सा रिवीजन कर ले रहे हैं। तो कल हमने पढ़ा था अगर कोई प्रोग्रामर को कोई प्रॉब्लम दी जाती है तो सबसे पहले वो इसका स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन निकालता है और उस सॉल्यूशन को किस में बदल देता है, flowchart के फॉर्म में बदल देता है, और उसके बाद किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की सहायता से उसका सॉल्यूशन निकाला जाता है। ये हमने पिछले के लेक्चर में पढ़ लिया है, इसीलिए हम इस तरीके से बता रहे हैं। अगर आपने लेक्चर को ना देखा हो तो प्लीज़ पहले उसको देख लीजिए, तभी ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। बढ़ रहे हैं आगे और एक हल्का सा रिवीजन हम कर ले रहे हैं कि क्या चीज़ होती है हमारा flowchart और क्या चीज़ होती है हमारा एल्गोरिथम। तो अगर बात की जाए एल्गोरिथम की, तो एल्गोरिथम क्या है, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन है किसी भी प्रॉब्लम का। मतलब अगर कोई प्रॉब्लम आपको दी जाती है तो उसका टुकड़ों में जो सॉल्यूशन हम निकालते हैं उसको हम क्या कहते हैं, एल्गोरिथम कहते हैं। और इसी सॉल्यूशन को जब आप पिक्चर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, flowchart कहते हैं। ये हमने कल पढ़ लिया है। अब आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम पहले देख लेते हैं क्या-क्या साइंस हैं जिनका यूज़ किसी भी flowchart को बनाने के लिए किया जाता है। तो सबसे पहले हमारे सामने जो साइन आती है वो आती है ये कैप्सूल टाइप की साइन। इसका मतलब होता है प्रोग्राम या तो स्टार्ट हो रहा है या तो एंड हो रहा है, दोनों में से कोई भी चीज़ हो सकती है। प्रोग्राम अगर शुरू होगा तो भी ये साइन बनेगी और एंड होगा तो भी ये साइन बनेगी, ठीक। फिर आती है आपका एरो वाली साइन। इसका काम होता है दो प्रोसेस को आपस में कनेक्ट करना। फिर आपका आता है पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम क्या होता है, जिसकी दो साइड समांतर रहती हैं। तो पैरेललोग्राम से क्या बनता है, इनपुट और आउटपुट बनता है। यदि आप अपने प्रोग्राम में कुछ इनपुट कर रहे हैं, मतलब कोई वैल्यू दे रहे हैं या कुछ आउटपुट ले रहे हैं, तो हमको flowchart में ये साइन बनानी पड़ेगी। इसके बाद हमारा आता है process box. Process box rectangle shape का होता है, मतलब जब भी कोई प्रोसेस होती है, कुछ जुड़ रहा है, कुछ घटा रहे हैं, कुछ गुणा कर रहे हैं, कोई भाग कर रहे हैं, मतलब कोई भी अगर आप प्रोसेस कर रहे हैं तो आप क्या यूज़ करेंगे, रेक्टेंगल साइन यूज़ करेंगे। और आखिरी में आपका डिसीजन बॉक्स आता है, ये आपका डायमंड शेप का होता है। इसका यूज़ डिसीजन करने के लिए किया जाता है। मतलब जो जब दो संभवतः आउटकम आ सकते हैं, मतलब या तो हाँ होता है या तो ना होता है। जैसे पूछ लिया जाए ए वैल्यू बड़ी है बी से, तो इसमें हाँ भी हो सकता है और ना भी हो सकता है। तो जब भी ऐसी कंडीशन हो जिसमें दो आउटकम आ सकते हों तो हम यूज़ करते हैं डायमंड बॉक्स। अभी हम बनाएंगे flowchart तो ये काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो शुरुआत कर रहे हैं आज के अपने इस लेक्चर की और पहला एग्जाम्पल हम देख रहे हैं। पहला एग्जाम्पल क्या है, ऐड टू नंबर।
मतलब यहाँ पर हमें दो नंबर को जोड़ने का सबसे पहले एल्गोरिथम बनाना है और उसके बाद उसका flowchart बनाना है। तो आइए देखते हैं दो नंबर को जोड़ना हो तो कैसे जोड़ेंगे। तो ये हमारा एल्गोरिथम है। एल्गोरिथम क्या होता है, जब स्टेप में हम उसका सोल्यूशन निकालते हैं। तो दो नंबर को जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्रोग्राम को स्टार्ट करेंगे। अब बहुत से लोग एल्गोरिथम लिखते हैं तो ये वाला स्टेप नहीं लिखते हैं, स्टार्ट वाला सीधे सेकंड स्टेप से ही लिखते हैं। तो आप चाहें स्टार्ट से लिखें चाहे ना लिखें, दोनों अलग-अलग तरीके हैं लेकिन दोनों सही हैं। अब स्टार्ट करने के बाद आपको तीन वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी, एक ए हो गया, एक बी हो गया और एक सी हो गया। अब जिनको नहीं पता है वेरिएबल क्या होता है तो एक बार समझ लीजिए, ऐसी कोई भी चीज़ जिसमें कोई वैल्यू स्टोर कराई जा सके उसको वेरिएबल कहते हैं। जैसे आपने लिखा a is equal to five, ठीक है, तो अब ए में फाइव वैल्यू स्टोर हो रही है तो ए हमारा क्या हो गया, वेरिएबल हो गया। तो ऐसे ही तीन वेरिएबल हमने लिए, ए, बी और सी। और उसके बाद तीसरे स्टेप में read value for A and B, मतलब ए और बी में आपने कोई वैल्यू दे दी। ए में जो आपका मन किया वैल्यू दे दिए, बी में जो मन किया वैल्यू दे दिए। अब चौथे स्टेप में क्या कर रहे हैं, ऐड ए एंड बी, मतलब ए को बी से जोड़ दिया, ए को बी से जोड़ दिया, and assign the result to C, और इसकी वैल्यू किसमें स्टोर कर दी, सी में स्टोर कर दी। मतलब सी बराबर ए प्लस बी यहाँ पर हो गया। जो आपने वैल्यू ए में दी थी और जो बी में दी थी वो जुड़ के कहाँ पे चली गई, सी में चली गई। और फिर हमने सम को डिस्प्ले कर दिया। सम को डिस्प्ले करने का मतलब सी को डिस्प्ले कर दिया, मतलब दोनों का जो जोड़ था उसको हमने डिस्प्ले कर दिया और दोनों नंबर जुड़ के हमारे सामने आ गए। ये चीज़ समझ में आई? फिर से एक बार देख लीजिए। तीन वेरिएबल लिए जिसमें से ए और बी में हमने वैल्यू दे दी और उसको स्टोर करा दिया हमने सी में, और फिर हमने सी को डिस्प्ले कर दिया और हमारा दो नंबरों का जोड़ हमारे सामने आ गया। ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया एल्गोरिथम, मतलब स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन। अब जब इसी को चित्र के माध्यम से दिखाएंगे तो उसे हम कहते हैं flowchart. अब देखते हैं चित्र के माध्यम से कैसे ये दिखेगा। तो देखिए इस फिगर को ध्यान से देखिए। सबसे पहले क्या हुआ है, आपका प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ये कैप्सूल साइन भी बन सकता है या आप देख रहे हैं इस तरीके की साइन भी आप यहाँ पर बना सकते थे और इसके अंदर आप क्या लिख सकते थे, स्टार्ट। दोनों चीज़ें सही मानी जाती हैं। और उसके बाद ये हमारा क्या आ गया, ट्रिपेजियम। इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है यहाँ पर या तो इनपुट हो रहा है या तो आउटपुट हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, इंटर इंटीजर ए, मतलब ए में कोई वैल्यू आप दे रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद आगे बढ़ रहे हैं और इंटर इंटीजर बी, मतलब ये भी आपका इनपुट आउटपुट है। तो यहाँ पर भी देखिए ट्रिपेजियम शेप का बॉक्स बन गया, मतलब यहाँ पर ए में वैल्यू आ गई और यहाँ पर किस में वैल्यू आ गई, बी में।
अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर सी में ए और बी को जोड़ा जा रहा है, मतलब ए और बी को जोड़ के सी में उसकी वैल्यू भेजी जा रही है। देखिए यहाँ पर तीर बना हुआ है कि ए और बी दोनों जुड़ा और कहाँ पर वैल्यू चली गई, सी के अंदर चली गई। और क्योंकि यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, क्या हो रहा है, यहाँ पर आपका प्रोसेस हो रहा है, तो इसलिए ये आपका रेक्टेंगल शेप का बना हुआ है। ठीक, ये रेक्टेंगल क्यों है, क्योंकि यहाँ पर प्रोसेस हो रही है और प्रोसेस वाला बॉक्स क्या होता है, रेक्टेंगल होता है। और उसके बाद फिर डिस्प्ले कर दिया है सी को, तो यहाँ पर आपका आउटपुट हो रहा है, इसीलिए वापस से देखिए ये वाला बॉक्स यहाँ पर फिर से बन गया है। जब भी इनपुट होगा या तो आउटपुट होगा, आपका ट्रिपेजियम शेप का बॉक्स यहाँ पर बन जाएगा। और उसके बाद हमारा प्रोग्राम स्टॉप कर दिया गया है और ये हमारे दो नंबर को जोड़ने का flowchart है। एक बार मैं इसको क्लियर कर दे रहा हूँ, आप ध्यान से फिर से देखिए। प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, ए में वैल्यू गई, बी में वैल्यू गई, फिर दोनों को जोड़ के सी में स्टोर करा दिया और फिर सी को प्रिंट करा दिया और फिर प्रोग्राम आपका रुक गया और दो नंबरों को जोड़ने का flowchart बन गया। एकदम आसान सा है, बस आपको साइन याद रखनी है कि इनपुट होगा तो कौन सा बॉक्स बनाना है, आउटपुट होगा तो कौन सा बॉक्स बनाना है, प्रोसेस होगा तो कौन सा बॉक्स बनाना है, स्टार्ट होगा तो कौन सा बॉक्स बनाना है और एंड होगा तो कौन सा बॉक्स बनाना है। ठीक है, तो लगभग आपको मान के मैं चल रहा हूँ साठ परसेंट यहाँ पर समझ में आ गया होगा, पचास परसेंट समझ में आ गया होगा। ऐसे ही अभी तीन और एग्जाम्पल हम देखेंगे और उनको देखने के बाद गारंटी के साथ आपको पूरा flowchart और एल्गोरिथम का मामला समझ में आ जाएगा। बढ़ रहे हैं अपने दूसरे एग्जाम्पल की तरफ। तो हमारा दूसरा एग्जाम्पल क्या है, डिटरमाइनिंग द लार्जेस्ट नंबर, मतलब आपको सबसे बड़ा नंबर बताना है अमॉन्ग द इंटर्ड इंटीजर, मतलब जो इंटीजर आपने लिए हैं उनमें से सबसे बड़ा नंबर बताना है कि कौन सा इनमें से सबसे बड़ा है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से हम इसको करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्या करेंगे, दो वेरिएबल ले लेंगे, मतलब दो वैल्यू रीड करा लेंगे। सबसे पहले ए को आपने रीड करा लिया, क्या लिखा है, रीड द इंटीजर ए, आपने ई में ए में कोई वैल्यू दे दी। फिर रीड इंटीजर बी, मतलब बी में भी आपने कोई वैल्यू दे दी। उसके बाद ए और बी की आपस में तुलना कर लिए, ठीक, ए की तुलना कर लिए किससे, बी से। अगर बी बड़ा है तो आपने बी प्रिंट करा दिया और अगर बी बड़ा नहीं है तो आपने ए प्रिंट करा दिया। एक बार समझिए, देखिए आपने मान लीजिए ए में वैल्यू ले ली चार और बी में वैल्यू ले ली तीन या दो ले ली, ठीक है। अब ए और बी की आपस में तुलना करिए, अगर आपका बी बड़ा है, अब यहाँ पे बी बड़ा है कि नहीं, बी देखिए दो है और ए चार है, तो ए बड़ा है, तो जो बड़ा है उसी को हमने क्या करा दिया, प्रिंट करा दिया। flowchart के माध्यम से इसको समझने का प्रयास करिए, देखिए कैसे इसको समझ सकते हैं flowchart के माध्यम से। तो सबसे पहले देखिए प्रोग्राम स्टार्ट हुआ हमारा, दो वैल्यू रीड हुई ए और बी। अब यहाँ पर देखिए डायमंड बॉक्स है और वहाँ पे मैंने बताया था डायमंड बॉक्स क्यों बनता है, जब दो कंडीशन हो सकती है, या तो हाँ होगा या तो ना होगी। अब बी की तुलना कर रहा है ए से, अब अगर बी बड़ा होगा तो बी प्रिंट हो जाएगा और ए बड़ा होगा तो ए प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद प्रोग्राम रुक जाएगा। अब दोनों को हम एक बार समझ लेते हैं कि अगर मान लीजिए ए बड़ा होगा तो कैसे काम होगा, बी बड़ा होगा तो कैसे काम होगा। मान लीजिए यहाँ पर ए में पाँच है और बी में हमारा तीन है, ठीक है, ये हमारे ए में वैल्यू हो गई और ये हमारी बी में वैल्यू हो गई। अब देखिए कैसे ये काम करेगा, रीड कर लिया है ए और बी, ए और बी में मतलब वैल्यू आ गई है। अब बी बड़ा है ए से, मतलब यहाँ पर पूछा गया है बी, बी मतलब तीन बड़ा है ए से मतलब पाँच से। अब ये बताइए ये ट्रू है या फॉल्स है, क्या तीन पाँच से बड़ा है? नहीं, मतलब इस तरफ हमारी प्रोसेस बढ़ेगी और क्या प्रिंट हो जाएगा ए, और ए में क्या है पाँच, तो हमारा क्या प्रिंट हो जाएगा पाँच प्रिंट हो जाएगा और प्रोग्राम रुक जाएगा। ठीक, अब एक बार समझ लेते हैं कि मान लीजिए हमारा बी बड़ा होगा तो क्या होगा। तो अब ए में हम दो ले लेते हैं और बी में हम छः ले लेते हैं। ए में क्या ले लिया दो और बी में ले लिया हमने छः। अब यहाँ पर जब तुलना होगी तो बी में है छः और बड़ा है ए में है दो। अब बताइए क्या ये सही है या गलत है? छः दो से बड़ा होता है? हाँ बड़ा होता है, तो प्रोसेस एस की तरफ बढ़ेगी और क्या डिस्प्ले हो जाएगा, बी डिस्प्ले हो जाएगा, मतलब ये छः आपका डिस्प्ले हो जाएगा, मतलब आउटपुट क्या आ जाएगा छः। इसके बाद बढ़ रहे हैं अपने तीसरे प्रोग्राम की तरफ। Determine and output whether number n is even और ऑड, मतलब हमें एक नंबर n लेना है और पता करना है n number इवन है या ऑड है। ठीक है, तो आइए चलिए इस प्रोग्राम को देखते हैं किस तरीके से हमें सॉल्व करना है। तो इसको पहले हम एल्गोरिथम देखें, इसके पहले एक चीज़ समझ लीजिए। ये एक साइन होती है ऐसे परसेंट की, जिसे हम क्या कहते हैं, मॉडुलो कहते हैं। इसका काम होता है रिमाइंडर फाइंड करना। मान लीजिए कोई नंबर पाँच आपने लिया और उसका आपने दो से मॉडुलो कर दिया, तो ये क्या करेगा, ये रिमाइंडर फाइंड करेगा। मतलब पाँच को जब आप दो से भाग देंगे तो ये कितना रिमाइंडर आएगा ये निकाल कर देगा। जैसे दो को पाँच से भाग दीजिए तो एक हमारा बच रहा है, तो एक यहाँ पर आउटपुट आ जाएगा। अगर यहीं पे तीन होता और तीन मॉडुलो आप दो करते तो दो को जब तीन से भाग देते हैं तो फिर एक हमारा रिमाइंडर आ जाता। अगर छः लेके दो से मॉडुलो देंगे तो कितना आएगा बताइए, दो से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो रिमाइंडर आएगा, क्योंकि पूरा पूरा दो से छः कट जा रहा है, तो यहाँ पर आउटपुट आ गया आपका ज़ीरो। तो मॉडुलो का मतलब होता है रिमाइंडर फाइंड करने वाला टूल, कि जब भी किसी चीज़ से किसी का मॉडुलो करते हैं तो वहाँ पर जो शेषफल होता है वो हमारा आउटपुट में आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या किया, किसी नंबर को रीड कर लिया, जो नंबर हमारा एन था, ठीक है, एक नंबर लिया एन और उसको रीड कर लिया। उसके बाद यहाँ पर लिखा है set remainder as n modulo two, मतलब जो भी नंबर आप लेंगे उसका दो से मॉडुलो कर दिया जाएगा, मतलब आउटपुट निकाला जाएगा। और अगर आउटपुट ज़ीरो आ रहा है तो एन हो जाएगा इवन, नहीं तो एन क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा, और प्रिंट कर देंगे हम आउटपुट। इसको अगर ना समझ में आओ तो बस इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए, और जब फ्लो चार्ट में हम इसको देखेंगे तो एकदम अच्छे से आप समझ लेंगे। अब फ्लो चार्ट आप देखिए, और इसको समझाने के लिए मैं दो नंबर ले रहा हूँ। अब इस फ्लो चार्ट को समझने के लिए हम दो नंबर ले ले रहे हैं, एक इवन नंबर ले ले रहे हैं, मान लीजिए छः नंबर हमने ले लिया, और एक ऑड नंबर मान लीजिए हमने सात ले लिया। अब इन दोनों कंडीशन में कैसे ये काम करेगा, देखिए एन ये नंबर हमारा आ गया, ठीक है, ठीक। अब देखिए अब इसका टू से मॉडुलो कर रहे हैं, तो जब छः का दो से मॉडुलो करेंगे तो कितना रिमाइंडर आएगा बताइए। दो से छः पूरा कट जा रहा है तो रिमाइंडर आएगा ज़ीरो। तो क्या रिमाइंडर ज़ीरो आया? हाँ, तो क्या प्रिंट हो जाएगा, इवन हमारा आउटपुट आ जाएगा। लेकिन अगर वहीं पे ये सात के साथ होता तो सेवन मॉडुलो टू किया जाता और यहाँ पर रिमाइंडर एक आता, क्योंकि दो को जब सात से भाग करेंगे तो एक हमारा बच जाएगा और रिमाइंडर यहाँ पर आता है आउटपुट। तो यहाँ पर क्या ज़ीरो रिमाइंडर आ रहा है? नहीं, तो ये इस तरफ आगे बढ़ेगा और आंसर क्या हमारा हो जाएगा यहाँ पर ऑड हो जाएगा। तो आउटपुट में हमारा क्या आएगा, ऑड आएगा, और ये हमारा एंड यहाँ पर हो जाएगा। समझ में आया? इस तरीके से ये काम करता है मॉडुलो की साइन के साथ। तो इस तरीके से हम किसी नंबर को इवन है या ऑड है हम चेक कर सकते हैं। बढ़ते हैं हमारे आखिरी सवाल की तरफ। आखिरी सवाल हमारा आज का क्या है कि हमें मान लीजिए simple interest निकालना हो तो किस तरीके से हम निकालेंगे। तो आइए देख लेते हैं ये किस तरीके से इसका एल्गोरिथम होगा। तो देखिए किसी भी चीज़ का simple interest निकालने के लिए हमें तीन चीज़ें पहले से पता होनी चाहिए, अमाउंट, ईयर और रेट। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका फॉर्मूला क्या होता है इंटरेस्ट का, amount into year into rate divided by hundred. इसीलिए हमने तीन वैल्यूज़ ले ली, एक अमाउंट, एक ईयर और रेट। उसके बाद उसका भाग दे देंगे हम सौ से और हमारा simple interest आ जाएगा। ये एकदम सिंपल सा प्रोग्राम है। देखिए फ्लो चार्ट में देखेंगे तो आप बिल्कुल ही समझ जाएंगे। देखिए सबसे पहले क्या हुआ, प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, एक हमने ले लिया इनपुट कराया अमाउंट, दूसरा हमने ईयर इनपुट कराया और तीसरा हमने रेट इनपुट कराया। ठीक है, ये यहाँ पर फिगर थोड़ा सा गलत है, ये भी फिगर हमारा ट्रिपेजियम शेप में होना चाहिए था, ये गलती से रेक्टेंगल बन गया है। ठीक, उसके बाद यहाँ पर हमने प्रोसेस कर दिया है कि interest is equal to amount into year into rate divided by hundred, और उसके बाद हमने इंटरेस्ट निकाल कर उसको प्रिंट करा दिया और हमारा प्रोग्राम यहाँ पर ख़त्म हो गया। तो कुछ इस तरीके से हम किसी प्रोग्राम का सबसे पहले एल्गोरिथम लिखते हैं, फिर flowchart बनाते हैं और उसके बाद प्रोग्राम लिखते हैं। अगर आपको इसमें से किसी भी चीज़ की नोट्स की ज़रूरत लग रही हो तो आप सिंपल सा जाकर डिस्क्रिप्शन में नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। हम हर लेक्चर की नोट्स आपको देते ही हैं। तो ये कुछ तरीके थे जिसकी सहायता से आप एल्गोरिथम और flowchart लिख सकते हैं। अगर ये लेक्चर आपको समझ में आया हो और हमारी मेहनत आपको दिखती हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे भी हम आपके लिए और भी वीडियोज़ ला सकें। धन्यवाद।